Hello guys Asnora brothers YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं फिर से लेके आया हूँ एक DVR के और एनवीआर के ऊपर एक वीडियो जो CMOS बैटरी से रिलेटेड है। तो चलो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं और मिलते हैं वीडियो में। लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। फ्रेंड्स, ये मेरे पास एक एनवीआर है जिसका बैटरी जो था अटैचेबल था और ये बैटरी प्रॉब्लम कर रहा था, टाइम डेट का इशू आ रहा था इसमें, बार बार टाइम डेट 2014 पहुंच जाता था या आगे पीछे बैटरी का इशू होता है, इसलिए मैंने इसकी बैटरी चेंज कर दी है। अभी मैंने इसमें बैटरी जो लगाई है, जो ये CMOS बैटरी होती है, ये बीस बत्तीस वाला मॉडल है और पहले इसमें अटैच रहता था यहाँ पे, तो मैंने रिमूव करके वायर के थ्रू एक बीस बत्तीस का होल्डर मैंने पुराने एनवीआर से निकाला और इसमें उसको सोल्डिंग करके और ये फिक्स कर दिया है। फेविकॉल की मदद से मैंने इसको फिक्स किया है और इसमें वायर अटैच कर दिए ताकि, और ये टेप से लगाया था ताकि ये रिमूव ना हो, और अभी ये फिक्स हो चुका है। और मैं इसको स्टार्ट करके मैंने देख लिया है, टाइम डेट इसमें सेट कर दिया है, तो अभी ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो मैं इसको इसकी कैसे रिमूव करना है, कैसे इसकी बैटरी लगानी है, ये आपको प्रोसेस बता दूंगा, तो इसके लिए पूरी वीडियो आप देखना। तो ये मैंने ओके हो चुका है DVR, ये मैंने यहाँ से फिक्स कर दिया, ये हिल भी नहीं रहा है। कभी भी अगर बैटरी फ्यूचर में प्रॉब्लम करती है तो मैं क्या करूँगा, इसको दूसरी बैटरी इजीली लगा सकता हूँ। तो हम इसको करेंगे स्टार्ट और इसको टाइम डेट सेट करके इसका देखते हैं कि ये प्रॉपर टाइम डेट इसमें सेट रहता है कि नहीं रहता है। टाइम डेट सेट करने पे क्या होता है कि सेट तो हो जाता है प्रेजेंट में, बट जैसे ही लाइट जाती है और फिर दोबारा से स्टार्ट होता है सिस्टम, रिस्टार्ट जैसे होता है, तो फिर ये टाइम और डेट बैक डेट में चला जाता है या फिर आगे बढ़ जाता है। अधिकतर बैटरी डाउन होने पे बैक डेट में टाइम और डेट जो होता है वो लेट हो जाता है। मान लीजिए 2020 चल रहा है तो 2014, 2015, 2004, 2000 पहुंच जाता है या 1900 में समथिंग पहुंच जाता है। तो वो चीज़ हम चेक करते हैं अभी ये प्रॉपर हुआ है कि सेट नहीं हुआ है। तो ये वीडियो में आप बने रहें, इसमें आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। और जो लोग सोल्डिंग का काम जानते हैं, जिन्हें सोल्डिंग जो कर लेते हैं अपनी बोर्ड वगैरह में, वायर वगैरह में, तो वो लोग इसको इजीली कर सकते हैं। बाकी जो लोग को नहीं आता है तो प्लीज़ आप करने की कोशिश ना करें, कहीं ऐसा ना हो कि आपका D V R, N V R जो भी है वो आपकी सोल्डिंग की वजह से कुछ ख़राबी ना आ जाए। यदि आप जानते हैं तो आप कर सकते हैं। तो अभी मैं इसमें ये टाइम डेट में सेट है ऑलरेडी, मैं इसको फिर भी एक बार पासवर्ड डाल के दोबारा से आपको चेक कराता हूँ। ये मैं इसको लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपको दिखाता हूँ इसका टाइम डेट सेटिंग। तो टाइम डेट में देखिए आप, ये सत्रह सात दो हज़ार बीस ही मैं सेव कर चुका हूँ, इधर टाइम सेट कर चुका हूँ। तो अभी मैं इसको अप्लाई करके सेव करके बाहर आ जाऊँगा और फिर इसको D V N V R को रिस्टार्ट करके देखूँगा और फिर देखता हूँ कि ये चेंज होता है कि नहीं। तो अब हम जाते हैं बैक स्क्रीन पे और उसको वापस कर बैक जाके इसको करते हैं रिस्टार्ट। DVR को रिस्टार्ट करने के बाद हम टाइम डेट जो हमने सेट किया था वो प्रॉपर सेव हुआ है कि नहीं हुआ है, और ये रिस्टार्ट करने पे टाइम डेट फिर से ख़राब तो नहीं हो रहा है, मतलब बैक डेट में तो नहीं जा रहा है। यदि ऐसा होता है मतलब कि हमारी जो बैटरी है या फिर हमारी जो वायर हमने लगाई है या होल्डर है कहीं ना कहीं लूज ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। तो प्रॉपर मैं चेक कर चुका हूँ, फिर भी मैं आपको दिखाने के लिए एक बार इसको दोबारा से रिस्टार्ट करके चेक करता हूँ।
फ्रेंड्स, यदि ऐसी कुछ वीडियो आपको ये आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, कमेंट करें, और भी कोई अगर आपके क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं। और फ्यूचर में ऐसी वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। और मैं अभी इसको डी का है, मैं इसको करता हूँ, आपको टाइम डेट दिखाता हूँ जूम करके। तो ये अभी स्टार्ट हो चुका है और देखिए टाइम डेट चेंज नहीं हुआ है। मैं आपको जूम करके इसको लेके जाता हूँ, इसे थोड़ा जूम कर लूँ कैमरे को। ये देखिए आप, इसमें अभी जो टाइम मैंने सेट किया था वो ऑलरेडी सेव है। और इसके लिए मैं आपको डेट को एक बार और दिखा देता हूँ कि इसमें डेट वही है, देखिए सत्रह सात दो हज़ार बीस, डेट भी ठीक है, मतलब कि अभी ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। अब ये जो मैंने एक सारा ये प्रोसेस किया था, इसको अटैचेबल बैटरी निकालना कैसे है और न्यू बैटरी को अटैच कैसे करना है उस पर, और ये आपको मैं इसके आगे वीडियो में दिखाऊंगा। तो आप ये ध्यान रखिए कि अगर आपको प्रॉपर छोटी साइज़ का जो बीस एक आता है, नहीं सो हाँ बीस बत्तीस, वो अगर मिल जाता है तो उसको आप लगाते हैं, बारह बीस मिल जाता है उसको भी लगा सकते हैं। और जो छोटा रहता है तो थोड़ा सा वो रहता है, उसमें ईजी रहता है। बारह बीस में क्या होता है कि वो शायद आपका इस बोर्ड पे फिक्स बैठ जाए। तो मुझे मार्केट में होल्डर मिला नहीं था, तो मैंने ये अपना बीस बत्तीस वाला होल्डर एक वायर के थ्रू जॉइंट करके लगा दिया। अगर आप चाहें तो सेम छोटा वाला जो होल्डर आता है बारह बीस का, तो उसको आप अटैच कर सकते हैं और वो इजीली बोर्ड पे अटैच हो जाएगा और उसको आप फिर उसमें रिमूव कभी भी बैटरी कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने फ़िलहाल तो ऐसी ही जुगाड़ लगाया है, तो आप प्रॉपर भी कर सकते हैं अगर आपको होल्डर मिल जाए। मेरे मार्केट में अवेलेबल नहीं था तो मैंने ऐसे ही काम चलाया है। ये एन बी आर है जो आपको अभी मैंने वर्किंग दिखाया था, ये मैं आपको वीडियो दूसरे पार्ट में दे रहा हूँ। तो इसमें क्या है कि मैं इसको अभी टाइम डेट सेट किया और सब कुछ किया तो ये नहीं हो रहा था, तो मैं इसको फिर DVR ओपन किया, sorry N B R open किया और फिर मैंने इसका बोर्ड बैटरी चेंज किया, उसके बाद इसका टाइम डेट वर्किंग करने लगा। तो देख देखिए अभी मैं ये जब ये बैटरी चेंज नहीं था तब ये टाइम डेट का इशू कैसे आ रहा था। ये मेरा भी DVR भी ओपन नहीं है, मैंने इसकी बॉडी को नहीं वो किया है। अभी मैं इसका पासवर्ड डाल के इसका टाइम डेट आपको चेक करके दिखाता हूँ और इससे आपको पता लग जाएगा कि क्या इशू आता है। जिस किसी के भी D V R N V R में ऐसी प्रॉब्लम आई टाइम डेट की, तो नॉर्मली ज़्यादा कुछ होता नहीं है। आपको चार स्क्रू ओपन करने हैं और उसमें एक बैटरी लगी होती है, उस बैटरी को निकाल के उसका मॉडल चेक कीजिए और वो बैटरी उसी मॉडल की बैटरी आप मार्केट से परचेज कर लीजिए। बैटरी बीस रुपये से लेकर अस्सी रुपये तक आती है, अस्सी सौ डेढ़ सौ रुपये तक आती है, अलग अलग बैटरी अलग अलग मार्केट में। तो आप उसे परचेज़ करके सेम मॉडल को जैसे निकाला था आपने वैसे ही लगा सकते हैं। उसमें एक प्लस और माइनस होता है, तो वो पॉइंट आप निकालने से पहले देख लीजिए कि किस तरफ से आप निकाल रहे हैं और फिर सेम लाने के बाद नई बैटरी को सेम उसी जगह पे फिट कर दीजिए उसी तरीके से। इमेज एक ले लीजिए पहले निकालने से पहले, ताकि आप भूले ना कि प्लस कौन सा था माइनस कौन सा था। हालांकि बैटरी पे लिखा होता है ऑलरेडी और होल्डर पे भी होता है, तो आप एक इमेज ले सकते हैं, आपको उससे हेल्प मिलेगी। तो अभी मैं आपको टाइम डेट सेट करके दिखाता हूँ और फिर आके दिखाता हूँ कि इसमें ये क्यों इशू आ रहा था और क्या प्रॉब्लम हो रही थी। मैंने इसमें टाइम डेट सेट किया है और इसको अभी अप्लाई करके बैक कर रहा हूँ, फिर देखते हैं आगे। ये आप देख सकते हैं कि मैं ये टाइम डेट इसमें सेट कर चुका हूँ और इसके बाद इसको हम करेंगे रीस्टार्ट और फिर आपको मैं जूम करके दिखा दूँ। पहले टाइम डेट मैंने सेट कर चुका हूँ।
दो हज़ार बीस और सात सोलह ये सेट किया है। अब मैं इसको रिस्टार्ट करता हूँ और फिर देखते हैं इसमें टाइम डेट चेंज होता है कि नहीं होता है। और ये वही प्रॉब्लम करता है, इसलिए मैं इसको लेके आया हूँ। अब इसे करते हैं ऑफ़, फिर देखते हैं इसको स्टार्ट होने के बाद। और कई लोगों के क्वेश्चन ये होंगे कि सर इसमें बैटरी हम कोई सी भी लगा सकते हैं और या इसमें कौन से मॉडल की बैटरी लगी है। तो इसमें nine four seven C R nine four seven number की बैटरी होती है जो अटैच रहती है, अटैच होल्डिंग होती है। और अभी जो मैंने लगाई है वो है इसमें बीस बत्तीस, सी आर बीस बत्तीस। तो आप कोई भी बैटरी यूज़ कर सकते हैं, बस उसका आपके पास होल्डर होना चाहिए। होल्डर इसलिए क्योंकि आप उस कभी फ्यूचर में डाउन होती है तो आप रिमूव कर सकते हैं इजीली, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी।
देख सकते हैं फ्रेंड अभी आपका पाँच
और देख सकते हैं, देखिए अभी टाइम डेट इसमें मैंने चेंज, ये रिस्टार्ट किया, टाइम डेट चेंज हो गया, 2014 पहुंच गया है। तो अब हम करेंगे इसको, इसका स्क्रू खोल के इसके बोर्ड को, पीसीबी को निकालेंगे और बैटरी हटाएंगे।
फिर हमें इस एन बी आर को क्या करना है?
तो ये देखिए ये एनवीआर है।
तो अभी हम इस एन बी आर को करेंगे इसकी बैटरी।
अब इसको मुझे ओपन करना है। ओपन करते वक्त आपको क्या क्या ध्यान रखना है मैं आपको बता देता हूँ। इसमें सबसे पहले आपको चार स्क्रू होते हैं, चारों स्क्रू खोलने हैं। तो मैंने अभी बीजी केबल और ये सारा हटा दिया है। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें ये चार स्क्रू नीचे की तरफ होते हैं, ये चारों स्क्रू आपको ओपन करने हैं।
तो मैंने रिमूव कर
चारों स्क्रू ओपन करने के बाद आपके पास वो होना चाहिए एक पीछे जो ये चारों स्क्रू मैं निकाल के रख चुका हूँ। इसके बैक साइड में भी एक स्क्रू होता है, वो उसको भी खोलना है। और उस स्क्रू के साथ साथ आपको इसमें जो बी जी ए पोर्ट होता है ना, तो बी जी ए पोर्ट में जो अपन जो स्क्रू को टाइट करते हैं, बी जी ए केबल को टाइट करते हैं, तो उस बी जी ए केबल के भी दो ही जो दोनों वो रहते हैं उनको भी ओपन करना है आपको, ताकि वो आपका जो ये पीसीबी है बाहर निकल सके। हमें पीसीबी को हटाना है, ओनली बॉक्स को नहीं हटाना है। तो बॉक्स तो ईजिली आपका निकल जाएगा और ये पीसीबी को हमें अलग करना है, क्योंकि सोल्डिंग करना है तो सोल्डिंग करना थोड़ा पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि हमें वो बैटरी हटानी तो बैटरी हमें बैक साइड से सोल्डिंग करनी पड़ेगी।
बैटरी है।
उसको सोल्डिंग को जो उसका पहले से ऑलरेडी सोल्डिंग है कंपनी से, हमें उसको हीट करना होगा और वो जैसे उसका लिक्विड बनेगा और उसको हमें खींच के हटाना होगा, तो वो हटेगा।
आपको दिखाता हूँ अभी ये बैटरी इसकी।
उसके बाद हम उसको दूसरी उसमें वायर करेंगे, वायर अटैच करेंगे, या फिर जो आपका वो रहता है होल्डर रहता है, होल्डर को अटैच कर पाएंगे।
ये बैटरी है और ये कीबोर्ड की बैटरी।
तो हमें इसके अंदर चार स्क्रू जो है ये चारों स्क्रू हटाने पड़ेंगे और इस बैटरी को सोल्डिंग के लिए हमें ये पीसीबी बोर्ड को निकालना होगा।
करना है ये बैटरी सोल्डिंग है, ये बैटरी सोल्डिंग तो इसको हमें करना है, इसको रिमूव करके
तो आपको चार स्क्रू इसमें दिख रहे हैं, ये कि ये है और ये सेम चारों स्क्रू आपको इसमें दिख रहे होंगे। इन चारों स्क्रू को हटा के और जो वीजी केबल का पोर्ट है वो भी हटाना होगा।
दूसरी बैटरी लगानी है। तो हम इसमें करेंगे इसको हटाना पड़ेगा, इसके दो स्लॉट होते हैं चारों वाले चारों स्क्रू।
और वो हटाने के बाद फिर हम इसको रिमूव कर लेंगे यहाँ से, और रिमूव करने के बाद आपको फिर इसमें सोल्डिंग होगी। ये आप देख सकते हैं इसमें हमने इसके स्क्रूओं को हटा दिया है और अब हम इसके बैक साइड में एक स्क्रू और होता है उसको खोलना पड़ेगा, जिस पे आपका एक ये पोर्ट जो ऑडियो पोर्ट है वो अटैच रहता है। तो स्क्रू बाहर से इसमें कसा हुआ है, किसी में होता है किसी में नहीं होता है, अलग अलग डीवीआर के अलग अलग रहते हैं। तो ये स्क्रू इसमें अटैच है ऑलरेडी अब बोर्ड के साथ, जो पीसीबी ऑडियो लगी, ऑडियो इन ऑडियो आउट वाले पोर्ट पे। तो हम इसको रिमूव करेंगे और रिमूव करने के बाद इसको अब इसका जो बीजी केबल के जो दो आपको दिख रहे हैं पिन दोनों तरफ, उनको भी हमें रिमूव करना होगा और वो आपका होगा प्लायर की मदद से। प्लायर से हम इनको थोड़ा सा लूज़ करेंगे, लूज़ करने के बाद ये घूम जाते हैं और ईजिली निकल आते हैं। तो उन्हें निकालने के बाद फिर ये बोर्ड आपका बॉडी से रिमूव हट जाएगा। तो हम फिर उसके बाद इस पर सोल्डिंग करेंगे। अब इसको बोर्ड को हम यहाँ से सारे स्क्रू हट चुके हैं, अब इसका हम हटा लेते हैं बॉडी से।
तो ये अभी देखिए आप बॉडी से इजीली आराम से निकल आएगा। और ये बॉडी हो गई अलग और अपने पीसीबी बोर्ड इसका हटा दिया है। तो अब हम इस पर करेंगे सोल्डिंग और आपको दिखाते हैं वो बैटरी जो हमने हटानी है। ये वो अटैचेबल बैटरी है जो CR947 है, इसको हमें हटाना है। ये ऑलरेडी टूटी हुई है वैसे भी, इसका एक सोल्डिंग टूट चुका है और एक बचा हुआ है, तो हमें वो दूसरा निकाल रिमूव करना है और फिर इसकी जगह पे वायर सोल्ड करना है। वायर सोल्ड करने के बाद उस पर से वायर पे होल्डर सोल्ड करेंगे और होल्डर सोल्ड करने के बाद उस पर हम होल्डर को फिक्स कर देंगे यहीं कहीं। मेरे पास ग्लूगन नहीं है तो मैं फेविकॉल की मदद से इसको सोल्ड करूँगा और देन फिर इसको ये वाला बीस बत्तीस इसमें मॉडल लगाएंगे सेल का, फिर इसका वर्किंग देखेंगे। अब हमने ले लिया एक सो इसका होल्डर सीमोस बैटरी का, ये बीस बत्तीस का होल्डर है और अभी तो ये फ्लैट में आता है, पहले ये स्टैंड में आता था। तो ये मैंने पुराने एक DVR से निकाला है और इसमें ये तीन पॉइंट आपको दिख रहे हैं, ये तीन पॉइंट में से दोनों <clears throat> प्लस हैं और एक जो सिंगल वाला है वो माइनस है। जो एक साइड में है वो सिंगल वाला वो प्लस और जो दोनों एक तरफ हैं वो सॉरी दोनों एक तरफ हैं वो प्लस है और वो सिंगल वाला माइनस है। अब ये यहाँ पे इस पे जहाँ पे पीसी बोर्ड है इसमें तो ये फिक्स हो नहीं सकता है क्योंकि पहली जो बैटरी लगी है वो छोटे साइज़ में है और इसके जो स्टैंड में जो ये तीनों इसकी टांगें हैं वो थोड़ा सा इस पर ज़्यादा ले रही है तो परफेक्ट बैठ नहीं पा रही हैं। तो मुझे क्या करना होगा, इसके लिए मदद के लिए इसको वायर के साथ अटैच करना होगा। तो मैंने दो वायरें ले ली हैं, जो रेड वायर है वो प्लस में यूज करूँगा और जो ग्रीन वायर है वो माइनस में यूज करूँगा मैं। तो इससे आगे अभी देखिए आप इसे करते हैं, फिर आपको सोल्डिंग करके बताते हैं। अब मैं इसको करूँगा रिमूव जो ये अपना अटैचेबल बैटरी है। तो इसके लिए मैंने इसको पहले आयरन ले लिया है और आयरन गर्म करके इस पर मैं इस पर अटैच यहाँ पे इसका सोल्डिंग यहाँ पे दबाऊँगा। जैसे ये पिघलेगा पेस्ट और ये वायर और तो डायरेक्ट ये अपना मूव हो जाएगा। और मैं बैक साइड से इसको पकड़ के खींच रहा हूँ, मैंने बैटरी पकड़ी हुई है सेकेंड हैंड से और उसको मैं प्रेस करके प्रेस कर रहा हूँ तो गर्म होगा और वो पिघलेगा तो निकल आएगा इजीली। तो जैसा कि अभी मैंने इसको रिमूव कर दिया है और इसकी जो होल है इसमें थोड़ा सा सोल्डिंग बचा हुआ है और इसको मुझे थोड़ा सा हिट करके इस होल को ओपन करना होगा ताकि इसमें वायर आराम से सोल्डिंग हो सके और इजीली हो जाए, नहीं तो मुझे प्रॉब्लम करेगा अगर ये होल मेरा बंद रहेगा तो मेरा सोल्डिंग होने में थोड़ा दिक्कत आएगा। तो मैंने इसको गर्म किया और थोड़ा इसका खींचा प्रेस करके, तो इसका जो सोल्डिंग में थोड़ा सा बहुत बचा है वो हट जाएगा और प्रॉपरली मेरा वायर इसमें ये बैटरी दोनों हटा दी है और इसके सॉरी दोनों उसकी सोल्डिंग हटा दी है और ये बैटरी रिमूव हो चुकी है। अब मैं इसमें करूँगा वायर को सोल्डिंग और वायर सोल्डिंग और इस पहले होल्डर पे सोल्ड कर लेता हूँ, फिर मैं पीसी बोर्ड पे करूँगा। तो होल्डर पे कैसे करना है ये आप ध्यान से देखिएगा, जो इसमें तीन टांगें दिखाई दे रही हैं होल्डर में और बेसिकली दो होती हैं, एक प्लस एक माइनस, पर इसमें दो प्लस दी हैं और एक माइनस दी है। और जिस तरफ प्लस है ऑलरेडी मार्किंग उसमें है होल्डर में और माइनस वाले की तरफ माइनस का मार्किंग है, तो देख के आपको ध्यान से करना है कि प्लस में प्लस रहे और माइनस में माइनस। और ऐसा ही पीसीबी बोर्ड में भी होता है, मार्किंग दिया होता है। ये अभी चाय हो रही है ठंडी, तो मैं पहले चाय पी लेता हूँ और चाय का कप यहाँ से हटाता हूँ और इसके बाद सोल्डिंग आयरन से हम वायर को सोल्ड करेंगे।
और ये मैंने वायर ले लिया। इसके पहले दोनों सोर पे मैं हल्का सा सोल्ड कर दूंगा ताकि वो इजीली सोल्ड होने में कोई दिक्कत ना हो। अब मैं वायर के दोनों छोरों को सोल्ड करूँगा ताकि वो प्रॉपरली किसी बोर्ड में बैठ जाए। हम डायरेक्टली वायर लगाएंगे तो जाएगा नहीं, तो थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा और इजीली उस होल में जाके ये बैठ जाएगा। हमने इसको पहले वायर को अटैच किया है, सोल्डिंग जो करना है हमने पहले होल्डर पे कर लिया है और होल्डर पे करने के बाद इसकी मैंने दोनों टांगों को जोड़ा है प्लस और माइनस से रेड और ग्रीन के साथ। और इसमें अब इसके बाद करना है टेप, क्योंकि हम इसको बोर्ड पे अटैच करेंगे और बोर्ड पे अटैच करने के लिए हमें टेप लगाना ज़रूरी है ताकि ये किसी भी अदर सोल्डिंग के साथ टच ना करे, बॉडी पे टच ना करे। तो हमने इस पर टेप लगा दिया है। टेप लगाने के बाद हम करेंगे इसके ऊपर फेविकॉल से फिक्स इसको। तो अब हम करते हैं सोल्डिंग सीधा जाके पीसीबी बोर्ड पे। तो चलते हैं पीसीबी बोर्ड की तरफ और पीसीबी बोर्ड को उठाते हैं और उस पर करते हैं आप सोल्डिंग। ये हो गया है कंप्लीट और इसको रखते हैं एक तरफ और पीसीबी बोर्ड को लेते हैं। ये आ गया अपना पीसीबी बोर्ड और इस पर हम करेंगे यहाँ पे बैटरी की दोनों वायरों की सोल्डिंग। और इसमें ये प्लस है और ये पॉइंट माइनस है। यहाँ पे आपको रेड और एक ग्रीन यूज़ करना है या आप जो भी आपके पास कलर हो बस प्लस माइनस आप सही से लगा लेना और आपका ये बोर्ड हो जाएगा ओके। इसके बाद आप चेक कर सकते हैं इसको चला के विदाउट बॉडी पे कसे हुए इसको डायरेक्टली चला सकते हैं। और बॉडी पे जब आप इसको लगाएंगे बीजी केबल के थ्रू आउटपुट देंगे, बीजी केबल अटैच करेंगे, तो वहाँ पे एक सावधानी बरतनी होती है, वो आपको मैं बता दूंगा कैसे क्या करना होता है। अभी सोल्डिंग कर लीजिए। सोल्डिंग करना समथिंग जिसको आता है वही इस काम को कर सकता है और ज़्यादा वैसे कुछ होता नहीं है, सिर्फ आपको केबल ये वायर को वहाँ पे रखना है और एक तरफ से इसका सोल्डिंग को गर्म करके दूसरी तरफ से उस पर हल्का सा ड्रॉप करना है, तो ये वायर अंदर चला जाएगा और ड्रॉप फट जाएगा। जैसे ही उसको आप वायर अंदर जाता है तो आपको सोल्डिंग आयरन का दूर कर लेना है ताकि वो ठंडा होके वहाँ पे सेट हो जाए। ये हमारा हो चुका है सोल्डिंग कंप्लीट और ये फाइनल हो गया। अब मैं इसमें बैटरी लगाऊंगा और इसके बाद इसको चेक करूंगा। तो ये जो आगे का प्रोसेस है वो आप देख चुके हैं, सेम टू सेम जो पहले आपको प्रोसेस दिखाया था वो ये कंप्लीट होने के बाद ही दिखाया था। मतलब पार्ट टू आपको पहले मिल गया और पार्ट वन आपको ये बाद में मिला है। तो अब आप इसे वीडियो से अपना प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं और इसका ये प्लस और माइनस उसमें देख के लगाना होल्डर में, जिस तरफ प्लस है वहीं डालना। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Bye bye.